नमस्कार, मैं ललित। लाल सलाम कॉमरेड। पता नहीं आखिरी बार कब, किसने, किन हालात में येचुरी को ये संबोधित किया होगा, सीताराम येचुरी, या येचुरी ने ऐसा कहकर किसी और को कब एड्रेस किया होगा, वो बताऊंगा मैं आपको। तो अब लेफ्ट का एक चमकदार सितारा हमारे बीच नहीं है। आज उस विचारधारा का हम जिक्र करने वाले हैं जिसका कोई जिक्र नहीं होता, उस विचारधारा से जुड़े एक व्यक्ति का। तो आज उस विचारधारा का जिक्र नहीं होता, आज उसकी महत्ता पर चर्चा भले ना होती हो, लेकिन इतिहास को सहेजने के लिहाज से आपको पांच दशक तक वामपंथ की धुरी रहने वाले व्यक्तित्व को जानना चाहिए। देखिए, सहमति असहमति अपनी अपनी जगह है, लेकिन समझ बढ़ाने के लिहाज से, जानकारी के लिहाज से इसे ज़रूर आप सुनिए। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी cpi भी इसे कहते हैं। cpi के महासचिव सीताराम येचुरी का गुरुवार को दिल्ली के एम्स में निधन हो गया। फेफड़े फेफड़े में उनके संक्रमण था, लंग्स में। उसके उपचार के लिए 19 अगस्त को एम्स में उन्हें भर्ती किया गया था। आईसीयू में उनका इलाज लगातार चल रहा था, लेकिन उनकी जान नहीं बचाई जा सकी। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी से लेकर और राहुल गांधी तक सबने अपनी अपनी संवेदनाएं प्रकट की। बहुत सारे नेता हैं इसमें, वो लगातार आप देख ही रहे हैं। जाते जाते येचुरी अच्छी सीख ये दे गए कि अब उनकी जो बॉडी है उस पर मेडिकल के छात्र रिसर्च कर सकेंगे। एम्स की तरफ से जो जानकारी दी गई उसके मुताबिक बहत्तर साल के सीताराम येचुरी 19 अगस्त 2024 निमोनिया की शिकायत के कारण उन्हें भर्ती किया गया था और 12 सितंबर दोपहर तीन बजकर पाँच मिनट पर उन्होंने अंतिम सांस ली। येचुरी के परिवार ने उनकी बॉडी रिसर्च के लिए एम्स को दान में कर दी है। सीपीआईएम ने ये जानकारी दी है कि सीताराम येचुरी के शव को अंतिम दर्शन के लिए दिल्ली का जो पार्टी का मुख्यालय है ए के गोपालन भवन, वहां रखा जाएगा और फिर आ, उनकी बॉडी को मेडिकल रिसर्च के लिए एम्स को दे दिया जाएगा। आ, लेकिन आज हम ये बातें नहीं कर रहे हैं, आज उनके सफ़र के बारे में हम बात करेंगे, किस तरह के परिस्थितियां उनके सामने आई उसको लेकर बात कर रहे हैं। वामपंथी राजनीति के धुरंधर का जन्म 12 अगस्त उन्नीस सौ बावन को तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई के एक तेलुगु ब्राह्मण परिवार में हुआ। पिता जो थे एस एस येचुरी, वो आंध्र प्रदेश परिवहन विभाग में इंजीनियर थे। माँ जो उनकी थी कलपक्कम येचुरी, वो भी नौकरी किया करती थीं। और ऐसी सरकारी नौकरी से परिवार वाला जो बच्चा है वो वामपंथ में पहुंच जाता है, कट्टर वामपंथी। येचुरी का बचपन हैदराबाद में बीता। पढ़ाई शुरू हुई ऑल सेंट हाई स्कूल से। छात्र जीवन के दौरान सीताराम येचुरी तेलंगाना आंदोलन से जुड़ गए थे। उन्नीस सौ उनहत्तर तक वो इसे लेकर होने वाले प्रदर्शनों में हिस्सा लेते रहे। तेलंगाना का आंदोलन आप सभी जानते हैं उसके बारे में, आंध्र प्रदेश से तेलंगाना को अलग करने के लिए था और फिर तेलंगाना बना भी बाद में, केसीआर उसके मुख्यमंत्री बने थे।
उन्नीस सौ उनहत्तर में आगे की पढ़ाई के लिए दिल्ली के प्रेसिडेंट स्कूल में उन्होंने दाखिला ले लिया। सीताराम येचुरी ने बारहवीं में परीक्षा में ऑल इंडिया में टॉप भी किया। इसके बाद दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज से वो अर्थशास्त्र में ग्रेजुएट हुए। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू, वहाँ से अर्थशास्त्र से उन्होंने मास्टर्स किया। वैसे तो जेएनयू से ही उनके पीएचडी का इरादा था, लेकिन 1975 में आपातकाल में जेल जाने के कारण वो अपने नाम के आगे डॉक्टर नहीं लिख पाए, यानी पीएचडी उन्हें छोड़नी पड़ी। येचुरी का जो सियासी सफ़र है वो उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के आसपास से शुरू हो जाता है। हालांकि आंदोलन का सफ़र तो पहले ही शुरू हो गया था। तो सियासी सफ़र उन्नीस सौ चौहत्तर में student federation of India SFI इससे शुरू होता है। साल 1975 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, इससे वो जुड़ गए। आपातकाल के बाद उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर इसके करीब वो तीन बार जेएनयू छात्र संघ के अध्यक्ष भी चुने गए। येचुरी को आपातकाल के दौरान खास पहचान मिली थी। 25 जून 1975 को आपातकाल लागू हुआ। जेएनयू में जेएनयू में येचुरी पढ़ाई कर रहे थे। विरोध करने के लिए उन्होंने एक संयुक्त स्टूडेंट फेडरेशन का गठन किया। इस संगठन के बैनर तले येचुरी ने इंदिरा के घर तक आपातकाल के विरोध में एक मार्च भी निकाला। इंदिरा ने उनसे विरोध का कारण पूछा तो वो अपना ज्ञापन पढ़ने लगे। अपने ज्ञापन में उन्होंने लिखा था कि एक तानाशाह को यूनिवर्सिटी के कुलाधिपति, तब कुलाधिपति कुलाधिपति के पद पर नहीं रहना चाहिए। आपातकाल के दौरान जेएनयू में इंदिरा गांधी एक कार्यक्रम भी करना चाहती थी, लेकिन छात्रों के विरोध की वजह से उनका वो जो कार्यक्रम था वो नहीं हो पाया। आखिर में ये भी हुआ कि इंदिरा गांधी ने जेएनयू के कुलाधिपति चांसलर इस पद से इस्तीफा दे दिया और इस इस्तीफे के कुछ दिन बाद हालांकि सीताराम येचुरी को उनके घर से ही गिरफ्तार कर लिया गया था। खास बात यह भी जान लीजिए कि इमरजेंसी के दौरान येचुरी को उसी जेल में रखा गया था जिसमें अरुण जेटली, बीजेपी के बड़े कद्दावर नेता रहे हैं, अरुण जेटली को भी रखा गया था। एक महत्वपूर्ण बात यह कि सीताराम येचुरी एफएसआई के ऐसे पहले अध्यक्ष थे जो केरल या बंगाल से नहीं थे। ये दोनों गढ़ हैं वामपंथ के माने जाते रहे हैं, तो केरल या बंगाल से वो नहीं थे, इसके बावजूद वो एसएफआई अध्यक्ष रहे। उन्नीस सौ चौरासी में cpi एम की केंद्रीय समिति के लिए चयनित हुए। साल उन्नीस सौ छियासी में उन्होंने एफएसआई छोड़ दी। सीताराम येचुरी उन्नीस सौ बयानवे में चौदहवीं कांग्रेस में पोलित ब्यूरो के लिए चुने गए। जुलाई 2005 के आसपास पश्चिम बंगाल से राज्यसभा के लिए चुनकर संसद भी पहुंचे। येचुरी को 19 अप्रैल 2015 को CPI एम इसका पांचवा महासचिव बनाया गया। अप्रैल 2018 में उन्हें फिर से पार्टी का महासचिव चुना गया और अप्रैल 2022 में येचुरी लगातार तीसरी बार CPI एम के महासचिव बने। सीताराम येचुरी की जो पार्टी है लोकसभा चुनाव 2024 में वो इंडिया गठबंधन का हिस्सा भी रही है। हालांकि राहुल गांधी जिस सीट से लड़े थे वायनाड, वहाँ से cpi के ही एक और कैंडिडेट को उतार जाने को लेकर चर्चा भी बहुत रही। 1990 के दशक में जो येचुरी हैं वो सीपीएम के पोस्टर बॉय तरीके थे। मीडिया में पार्टी का पक्ष रखना हो, नेशनल टीवी में डिबेट करना हो, सीपीएम की तरफ से हर जगह येचुरी ही येचुरी ही नजर आते थे। वामपंथी विचारधारा से आने के बावजूद देश की जो विविधता भरी राजनीति है उसे साधने का हुनर येचुरी में था। कई बार तो उनकी पार्टी वाले कहा करते थे कि ये वामपंथी नहीं है। साल उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा के चुनाव के बाद देश की राजनीति में एक बार फिर से गठबंधन का दौर शुरू हुआ था और उस समय सीताराम येचुरी ने संयुक्त मोर्चा की सरकार का गठन कराने में अहम भूमिका निभाई थी, क्योंकि उस चुनाव में लेफ्ट के पचास से साठ के करीब करीब सदस्य निर्वाचित होकर संसद पहुंचे थे। उन्नीस सौ छियानवे में जो संयुक्त मोर्चा गठबंधन के लिए न्यूनतम साझा कार्यक्रम, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम भी इसे आपने सुना होगा, बनाया गया था, उसमें येचुरी की महत्वपूर्ण भूमिका थी। 2004 के आम चुनाव में मनमोहन सिंह की यूपीए सरकार को लेफ्ट ने बाहर से समर्थन दिया। ये लेफ्ट के सबसे अच्छे दौर में से एक था। लेफ्ट पार्टियों के पास तकरीबन साठ चौंसठ सीटें थीं। यूपीए सरकार की नीतियों के निर्धारण में लेफ्ट की अहम भूमिका रहा करती थी। लेकिन 2008 में एक डील हो रही थी अमेरिका के साथ, न्यूक्लियर डील, एटमी करार। तो एटमी करार का विरोध करते हुए cpi, कम्युनिस्ट पार्टियां इसके खिलाफ थीं। इस न्यूक्लियर डील के विरोध करते हुए लेफ्ट ने अपना समर्थन वापस ले लिया। कहा यह जाता है कि येचुरी, सीताराम येचुरी इस समर्थन वापसी के खिलाफ थे, लेकिन तब के जो महासचिव थे प्रकाश करात, वृंदा करात, प्रकाश करात वाले, वो उनका जो स्टैंड था उस मामले में बहुत सख्त था कि इस सरकार के साथ नहीं रहेंगे। सीताराम येचुरी के कट्टर वामपंथी बनने की कहानी दिलचस्प है। राजनीति में वो सक्रिय हो चुके थे। उन्नीस सौ पचहत्तर का जो इमरजेंसी का दौर था, उन्हें जेल जाना पड़ा। जब वो जेल काट कर लौटे तो देश में लोकतंत्र की बहाली की लड़ाई के लिए वो अंडरग्राउंड हो गए और यही उनके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण मोड़ था। इस वक्त ने ही उनकी राजनीतिक सक्रियता और कम्युनिस्ट विचारधारा के प्रति उनकी जो प्रतिबद्धता थी उसे मजबूत किया। कोरोना काल में सीताराम येचुरी के चौंतीस साल के बेटे आशीष येचुरी की साल 2021 में मौत हो गई। येचुरी की पत्नी सीमा चिश्ती पेशे से एक पत्रकार हैं। उन्होंने एक बार ये कहा भी था, सीताराम येचुरी ने किसी इंटरव्यू के दौरान ये कहा था कि आर्थिक रूप से जो भरण पोषण है वो उनकी पत्नी सीमा चिश्ती कर रही हैं। वैसे जो सीमा चिश्ती हैं वो सीताराम येचुरी की दूसरी पत्नी है। उनकी पहली शादी वामपंथी कार्यकर्ता और नारीवादी डॉक्टर वीना मजुमदार की बेटी इंद्राणी मजुमदार से हुई थी। इंद्राणी से ही उनकी एक बेटी है अखिला येचुरी और एक बेटा आशीष येचुरी। तो आशीष अब इस दुनिया में नहीं है। पिछले महीने, अब हम आपको याद दिलाते हैं, 22 अगस्त को एम्स में भर्ती रहते हुए येचुरी ने वीडियो संदेश दिया था। पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य के नाम उन्होंने अपनी श्रद्धांजलि इस तरह से अर्पित की थी और तब उन्होंने कहा था कि ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि मुझे एम्स से ही बुद्धोदा के प्रति भावनाएं प्रकट करना और लाल सलाम कहना पड़ रहा है। sitaram yechury को एक राजनेता के तौर पर तो देखा जाता है सिर्फ, लेकिन उन्हें एक राजनेता के तौर पर देखा जाना ठीक नहीं है। वो एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, अर्थशास्त्री थे, पत्रकार थे, लेखक भी थे।
राजनीतिक डॉक्यूमेंटेशन में उनकी बड़ी गहरी रुचि थी, पकड़ भी बहुत अच्छी थी। कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम के साथ उन्होंने मिलकर उन्नीस सौ छियानवे में जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम, साझा कार्यक्रम, वो उन्होंने तैयार किया था। लंबे वक्त तक वो अखबारों में कॉलम्स भी लिखते रहे और इसके अलावा कई किताबें भी उन्होंने लिखी हैं। उनकी जो फेमस किताबें हैं, लेफ्ट हैंड ड्राइव, ये हिंदू राष्ट्र क्या है, घृणा की राजनीति, इक्कीसवीं सदी का समाजवाद, ये उनकी किताबें, कुछ किताबें हैं, बहुत ज़्यादा मुझे याद नहीं आ रही हैं। Diary of freedom movement, the great revolt और ऐसे ही जो कई ग्रुप हैं, जो पत्रकार, जो मैगजीन ग्रुप्स हैं या अखबार ग्रुप हैं, उनका वो संपादन भी करते रहे। सीपीएम में जान फूंकने के लिए येचुरी ने कई प्रयोग किए। इसमें कांग्रेस के साथ गठबंधन था, धर्म और जाति की राजनीति को सिरे से नहीं नकारना, यानी एकदम ब्लंटली खारिज ना करना शामिल था। हालांकि येचुरी का कोई भी ऐसा प्रयोग काम नहीं आया और सीपीएम केरल को छोड़कर कहीं भी सफल नहीं हो पाई। हालिया लोकसभा लोकसभा चुनाव जो गए हैं 2024, सीपीएम को सिर्फ देश में चार सीटें मिली हैं और पूरे देश में उसका अगर परसेंटेज देखा जाए वो है एक दशमलव सात छः परसेंटेज। कथित तौर पर खत्म हो रही वामपंथी विचारधारा के सितारे की संपत्ति के बारे में भी आपको जान लेना चाहिए। एक चुनावी हलफनामा है, कुछ पहले का ये रिकॉर्ड है। चुनावी हलफनामे के मुताबिक, एफिडेविट के मुताबिक उनकी जो नेटवर्थ है वो है करीब बयालीस लाख। उस वक्त जब ये हलफनामा वो दे रहे होंगे, आंध्रा बैंक में उनके अकाउंट में चवालीस हज़ार थे, एसबीआई में कुछ पचपन हज़ार थे। कोई इंश्योरेंस पॉलिसी उनके पास नहीं है। और मैं एक बार फिर दोहरा दे रहा हूँ आपको कि सहमति असहमति अपनी जगह है, विचारधारा अपनी जगह है, जानकारी अपनी जगह है। आ, मतभेद हो सकते हैं, मत में भेद हो सकते हैं, ये अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि मतभेद हो सकते हैं, मनभेद नहीं होने चाहिए। यही वजह थी कि आपको वामपंथ की धुरी रहे, पांच दशक तक वामपंथ की धुरी रहे, इस लीडर के बारे में जानना चाहिए और यही मैंने आप तक पहुंचाया है। बहुत धन्यवाद। आपकी सम जो आलोचनाएं हैं उनका हमेशा की तरह बहुत स्वागत है। नमस्कार।